हेलो फ्रेंड्स, यूके निटिंग में आपका स्वागत है, आज मैं आपके साथ बहुती खुबसूरत पैटन सियर करने जा रही हूँ, इस पैटन को आप लेडी स्वेटर, गल्स स्वेटर, बेबी स्वेटर, जैन्स स्वेटर के पादी में अपलाई कर सकते हैं, बनके ये पैटन बनना इस्टार होता है, इस पैटन को बनाने के लिए हमने फोर के मल्टिपल में फंदे डाले हैं, प्लस हमने वन फंदा एक्स्ट्रा डाले हैं, दस नमबर की सलाई में हमने इस पैटन को बना लेने हैं, सबसे पहले हम अपने प्रोजक्ट की साब से फंदे डा है तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए न्यू वीडियो की नोटिकेशन के लिए बेला इकन दबाना न भूलें वीडियो आपको कैसे लगी कमेंट करके जरूर बताएं और वीडियो को लाइक करना न भूलें अब हम अपना पैटन बनाना स्टार्ड करते हैं त पूटा भूनते हुए कमप्लीट करना है फर्स्ट रो में हमारे जितने भी फंदे होंगे हमने यही प्रोसिस रिपीट करना है अब देखे बैक साइड से पैटन की सेकिन डो अब सेकिन डो में देखे पहला फंदा उता लेंगे धागा पीछे करेंगे और बैक साइड से हमने सेकिन डो को सीधा भूनते हुए कमप्लीट करना है यह देखे यह बैक साइड से हमारी पैटन की सेकिन डो कमप्लीट हो गई अब देखे फ्रंटी साइड से पैटन की थर्ड रो में देखे पहला फंदा उतार लेंगे धागा अपनी साइड करेंगे तीन फंदे उल्टे बुनेंगे एक दो तीन फिर धागा पीछे करेंगे एक फंदे से हमें तीन फंदे बनाने, तो देखे, एक धागा अपनी साइट दो, फिर बुनके तीन, अब नेश्ट आपने इनहीं चार फंदों का प्रोसिस रिपीट करने है, धागा अपनी साइट करेंगे, तीन फंदे उल्टे बुनेंगे, एक, दो, तीन, धागा पीछे एक फंदे से तीन फंदे बना लेंगे, नेश्ट आपने से हमें प्रोसिस रिपीट करेंगे, तीन फंदे उल्टे बुनेंगे, एक फंदे से हम तीन फंदे बना लेंगे, एक, दो, तीन, फिर धागा अपनी साइट, तीन फंदे उल्टे, एक फंदे से तीन फंदे बना लेंगे एक धाग अपनी साइड दो फिर गुन के तीन लास्ट में हमारे तीन फंदे उल्टे आ जाएंगे और एक फंदा सीधा आ जाएगा तो देखे एक फंदे से हमारी पैटन की थार्ड रो कम्प्लीट होगे बैक साइड से फोर्द रो फोर्द रो में देखे पहला फंदा उतारेंगे धागा पिछे कर लेंगे तीन फंदे सीधे एक दो तीन धागा अपनी साइड एक फंदा बिना बुने उतारेंगे जो एक फं बिना बुने धागा पीछे करेंगे एक फंदा सेंटर वाला सीधा फिर धागा अपनी साइड एक फंदा बिना बुने यह देखे जो एक फंदे से तीन फंदे बनाए थे उसमें से देखे बैक साइड से एक फंदा हमने बिना बुने एक फंदा बुनके फिर एक फंदा बिना बुने, नेस्ट हम सेम प्रोसिस रिपीट करेंगे, तीन फंदे सीधे, धागा अपनी साइड, अब देखे, फ्रन्ट साइड की तरब से देखे, जो एक फंदे से तीन फंदे बनाए हैं, इन में से एक फंदा बिन बुने उतारेंगे, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा बिन बुने अब नेश्ट आम यही प्रोसिस रिपीट करेंगे तीन फंदे सीधे एक फंदा बिन बुने धागा पीछे एक फंदा सीधा फिर धागा अपनी साइड एक फंदा बिन बुने उतारेंगे फिर तीन फंदे सीधे आ जाएंगे धागा अपनी साइड एक फंदा बिन बुने धागा पीछे कर लेंगे एक फंदा सीधा फिर धागा अपनी साइड एक फंदा हम बिन बुने उतारेंगे फिर लास्ट में हमारे तीन फंदे सीधे आ जाएंगे और एक फंदा उल्टा आ जाएगा तो देखे, बैक साइड से हमारी पैटन की फोर्द रों कम्प्लेट हो गई, अब देखे, फ्रन्ट साइड से पैटन की फिप्त रों, पहला फंदा उतारेंगे, धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, धागा पीछे कर लेंगे, अब नैसे देखे, ये जो दो का एक करेंगे, फिर धागा अपनी साइड एक फंदा उल्टा बुनेंगे, फिर धागा पीछे, अब नैसे देखे, हमने दो का एक करना है, तो इस फंदे को इस तरीके से पल्टाएंगे, फिर दो का एक कर लेंगे, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे, नैसे अपने दो का एक कर लेंगे, फिर एक फंदा उल्टा आ जाएगा, धागा पीछे, अब देखे, जो एक्स्ट्रा फंदा है, इसको पल्टाएंगे, और नैसे फंदे के साथ एड़ करके बुन लेंगे अब नैसे यही प्रोसिस रिपीट होगा, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, फिर दो का एक, एक एक एक्स्ट्रा फंदार, एक बुना हुआ फंदा, दो का एक करना है, फिर एक फंदा उल्टा बुनना है, फिर दो का एक कर लेना है धागा अपनी साइड एक फंदा उल्टा फिर धागा पीछे फिर दो का एक करेंगे धागा अपनी साइड एक फंदा उल्टा फिर धागा पीछे फिर नेस्ट फंदा पलटाएंगे एक्स्ट्रा वाला फिर दो का एक कर लेंगे लास्ट में हमारे दो फंदे उल्टे आ जाएंगे और एक फंदा सीधा आ जाएगा तो देखे ये फ्रंट साइड से हमारी पैटरन की फिफ्ट रो कम्प्लीट हो गई बैक साइड से 6 रो पहला फंदा उतारेंगे धागा पीछे कर लेंगे दो फंदे सीधे एक फंदा उल्टा फिर दो फंदे सारी एक फंदा सीधा एक फंदा उल्टा एक फंदा सीधा फिर एक फंदा उल्टा आ जाएगा एक फंदा सीधा फिर एक फंदा उल्टा सेम प्रोसिस रिपीट करते जाएंगे बैक साइड से अपनी 6 रोप कमप्लेट कर लेंगे देखे बैक साइड से हमारी पैटन की 6 रोप कमप्लेट हो गई अब देखे फ्रन्ट साइड से 7 रोप अब 7 रोप को हमने 1 रोप की तरह उटा भूनते हुए कमप्लेट करना है यह देखे फ्रन्ट साइड से 7 रोप कमप्लेट हो गई यह बैक साइड से देखे 8 रो 8 रोप को हमने पैटन की 2 रोप की तरह भूनते हुए कमप्लेट करना है पहला फंदा उता लेना है और बैक साइड से हमने 8 रोप को सीधा भूनते हुए कमप्लेट करना है यह देखे बैक साइड से हमारी पैटन की 8 रोप कमप्लेट हो गई अब देखे फ्रन्ट साइड से 9 रोप अब 9 रोप में हमारा पैटन रिपीट एंड सिप्ट होगा तो देखे रिपीट एंड सिप्ट की एक रोप पहला फंदा उतार लेंगे इस तरीके से धागा अपनी साइड करेंगे एक फंदा उल्टा बुनेंगे ये देखे एक फंदा हमने उल्टा बुना धागा पीछे करेंगे अब next फंदे में हमारा पैटन आएगा तो देखे एक फंदे से तीन फंदे बनाएंगे एक धागा अपनी साइड दो फिर भूनके तीन धागा अपनी साइड, अब नेश्ट देखें, तीन फंदे, उल्टे आएंगे, एक, दो, तीन, धागा पिछे करेंगे, अब देखें, नेश्ट हमारा पैटरन वाला फंदा आ जाता है, इस्पर एक फंदे से तीन फंदे बनाएंगे, एक, धागा अपनी साइड, दो, फिर फिर नेश देखें, तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, फिर एक फंदे से तीन फंदे बनाएंगे, फिर धागा अपनी साइड करेंगे, तीन फंदे उल्टे आ जाएंगे, एक, दो, तीन, धागा पीछे, एक फंदे से हमें तीन फंदे बना लेने, फिर धागा अपनी साइड तीन फंदे उल्टे आ जाएंगे धागा पीछे एक फंदे से तीन फंदे आ जाएंगे एक दो तीन धागा अपनी साइड एक फंदा उल्टा और लास्ट का फंदा सीधा आ जाएगा तो देखे एफ्रेंटी साइट से हमारी pattern की 9th row complete हो गई, 9th row में हमारा pattern repeat and shift हो रहा था, अब हमने अपने pattern को ऐसे ही repeat and shift करते जाना है और बनके देखे, हमारा pattern कुछ इस तरह से आ जाएगा, यह देखे, वहते सुन्दर, वहते आसान pattern है, आप इसे all project में apply कर सकते हैं, दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो, तो किरपया लाइक करें, सियर करें, कमेंट करें, और आप हमारे चैनल में नहीं हैं तो प्लीज सब्सक्राइब करना न भूलें, थेंक्यू झालos चैनल में तो झालvaluation सकते हैं, तोस्तों करें, स काहची हैं, सहां आपको हमारा अपको हमारा पाला वीडियों, हमारा शाम करेंक्लैंट, पक्रणार